सेपरेट एलक्टरल पर्थक निर्वाचन छेतर होने चाहिए स्टी एश्टी विदायक और सांसदों को केवल स्टी एश्टी लोग चुने चुकि यह जो भारते जंता पार्टी की सरकार है इसमें नयाय की भामना नहीं है यह सरकार राज्तन तर लाना चाहती है यह बाबाज़व के समिदान को खतम करके मनुसमर्थी का इसासे लना चाहती है जाती जनगर्णा की बात कर रहे थे तो हम इसका भी समर्थन करते हैं तीन सो पैसिट दिन का काम चाहिए साथ सुर्पे देहरी चाहिए और पोस्ट मेटर स्कॉलोशिप बंदी सिंगों का मसला जो सिक 30 साल से अंदर है मनौटी के लोग अंदर को चुडाने के लिए है S.C.S.T. के बजट की सब पलान की हिस्सेदारी का हमारा मसला है मैं इस समय जंतर मंतर पढ़ हूँ और डॉक्टर हितु का जो दिली इनवर्सिटी की पुर्फेसर थी जिस तरह सुनको नौकरी से निकाला गया वो अंदोलन अब जंतर मंतर तक आ गया है और पंजाब से बहुत साइड लोग आये हूँ है राजिंसपाल गौतम है दिली के बिधायक पुर्फ मंतरी वो भी आये हैं क्या होगा सार एक महिना से ज्यादा का समय हो गया एक महिने क्या तीन महिने चार महिने भी हो जाएं उसके बाद भी भारते जंता पार्टी की सरकार सुनने वाली नहीं है चुकि यह जो भारते जंता पार्टी की सरकार है इसमें नहाय की भामना नहीं है यह डॉक्टर बाबा सहिब अंपिट करके समयदान में वरोसा नहीं करती यह लोगों के मौलिक अधिकारों में वरोसा नहीं करती यह सरकार प्रजातंतर में वरोसा नहीं करती ये सरकार सामन तबादी है ये सरकार राज़तन तर लाना चाहती है ये बाबाज़ब के समयदान को खतम करके मनुसमूर्टी का असासन लाना चाहती है और इस सरकार को 2024 के चुनाओं में इसको बुरी तरीके से हराए मिना दूसरा कोई रास्ता नहीं है और जब तक ये सरकार हार के बुरी तरह सत्ता से दूर नहीं होगी तब तक देश के लोगों को नयाय मिलने वाला नहीं है चाहे हो रितु सिंग का मामला हो चाहे हमारे समाज के बाकी बेन बेटियों का मामला हो चाहे दलीतों के अत्यार उत्पिडन का मामला हो किसी भी मामले में, किसी भी भारते जनता पार्टी की राज़त सरकार या के अंदर सरकार से मैं कम से कम नियाय की उम्मिद बिल्कुल नहीं करता हूँ लोग घरों से निकल नहीं रहे हैं, यह भी एक समस्या हो रही है नहीं ऐसा नहीं है कि लोग घरों से नहीं निकल रहे हैं। पूरे देश के अंदर अगर हम जाएंगे तो रोज हजारों प्रतस्थन हो रहे हैं। जिसमें स्टी ओविसी माइनोरिटी के लोग देरे देरे एक जूट हो रहे हैं। ताकत बननी सुरू हो गई है। और आप भी अपने इस न्यूज चैनल के मादनम से लोगों को बोले कि लोग ही खटे हो रहे हैं। अब आप परिवारों के साथ, अपने बेहनों के साथ, माताओं के साथ, बिच्चों के साथ, बाहर निकल ये जंग को लड़ने की त्यारी कीजिए। ये सामाजिक नहीं की लड़ाई ह ये समता और विसमता के बीच की लड़ाई है। इस लड़ाई में अल्टीमेटली ताकत की लड़ाई नहीं है। को मानती नहीं है, समिधान को मानती नहीं है। सबी लोग भारत के समिधान को हाथ में लेकर दोक्टर बावाई से मिटकर का जैभीम का नाना लगाकर धीरे दीर एक जूठ हो चलें। और सब लोग तैय कर चुके हैं कि इस बारते जंता पार्टी को हराना है। सब्सक्राइब से दोक्टर इतु धरने पर हैं, जंतर मंतर तक आदोलन आ चुका है, बहुजन समाज की बेटी हैं, सिजुल कास से आती हैं। क्या कहेंगे सार, पंजाब से आप लोग को यहां ना परा है। मैं सबसे पहले आप शम्बु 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 जयभीम कहता हूं, आपके चैनल का बहुत मैं आदर करता हूं और हम देखते रहते हैं। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और यहां आए एं तो हम पंजाब से आए हैं पंजाब से नरेगा का मसला लूँ समर्थन और भी आहे हैं तो हम इसका भी समर्थन करते हैं जाती गर्णा क्योंकि 1931 के बाद में यो OBC कितनी बड़ंबना है देश में कि जानवरों की गिंती होती है पश्यों की जानवरों की गिंती होती है OBC की आज तक 19時間 किती के बाद OBC कि जनगरना इनी आ है जाती जनगरना ही नहीं नहीं हुए तो जब हमें जाती पता इनी हो गए कौन कितने पानी में है किसके पास क्या है क्या नहीं है तो हम उनको कैसे अधिकार मिलेंगी तो ये देखिए काफी संख्या में लोग है भाई साब कहां से आएं आप लोग हम आएं जी पंजाब से रेशम सिंग कालों हमारा नरेगा वरकर फ्रेंट है जो 365 दिन का काम चाहिए 700 रुपे द्याड़ी चाहिए और पोस्ट मेटर स्कॉलरशिप बंदी सिंगों का मसला जो सिक 30 साल से अंदर हैं मनावटी के लोग अंदर को चुडाने के लिए है SCST के बजट की सब पलान की हिस्सेदारी का हमारा मसला है जो यह सारे मसले लेकि आज मोदी साब के सामने आए है रीतु जी हमारे मॉडल है यूथ मॉडल है रीतु जी के साथ 35 दिन से वो दर्णा लगा के बैठे है उसका भी हम सिजो कर रहे हैं वो हमारा भी सिजो कर रहे है प्राचा साब भी कर रहे है तो ये बड़ी ख़बर दिखा रहा हूँ देखे किस तरह से लोग धीरे धीरे अब विदायक जी क्या लग रहा है आपको की अब रास्ता क्या है रास्ता तो एक ही बचा है सेपरेट एलेक्टरल पर्थक निरवाचन छेतर होने चाहिए SC, ST विदायक और सांसदों को केवल SC, ST लोग चुने जो बावा सहीब की असल डिमांड थी जो गांधी की रक्सा करने के लिए और दलितों का कतलयाम न हो नरसंगार न हो इस वज़े से डर्थक निरवाचन छेतर चाहिए SC, ST, सांसद विदायकों को S.C.H.T. लोग चुने तब ही हमारे प्रतनिदी सच्चे प्रतनिदी बनेंगे तब ही वो समाज की आवाज बनेंगे फिर वो S.C.H.T. के मुद्दों पर जब उनके खलाब प्रस्ता पास होगा चुपी नहीं रखेंगे लेकिन आज चुकिए सयुक्ति निर्वाचन छेचत है S.C.H.T. विदायक को चुनने में सब लोग वोट डालते हैं इसलिए S.C.H.T. विदायक सांसर्मंत्री वो S.C.H.T. के नहीं बन पारे उनकी आवाज नहीं बन पारे वो अपने पार्टियों के गुलाम बन गए और उनकी पार्टियां जब सत्ता में होती है वो S.C.H.T का परदरसन जो है अब वो विहां तक आ चुका है S.C.H.T. निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें